Guys, welcome back on your official YouTube channel biome biology classes. तो आज हम लोग देखने वाले हैं टेस्ट नंबर 15 का सॉल्यूशन। तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या है कि in majority of the angiosperms pollen is released in a two celled stage, the two cells are. देखो दो सेल होता है हमारे पोलन ग्रेन में, एक होता है वेजिटेटिव सेल और एक होता है जनरेटिव सेल। और ये कब होता है? जब पोलन ग्रेन मेच्योर हो जाता है तो वो अनइक्वल माइटोटिक डिवीजन करता है, जिसमें स्मॉलर सेल्स को बोलते हैं हम जनरेटिव सेल और जो लार्जर सेल होते हैं उनको हम लोग वेजिटेटिव सेल बोलते हैं। 60% एंजियोस्पर्म में टू सेल्ड स्टेज में ही पोलन ग्रेन क्या कर जाता है, डिजनरेट कर जाता है। ठीक है, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? The vegetative cell and the generative cell. Next question हमारा क्या है कि which set of hormone are secreted during pregnancy only. ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। प्रेगनेंसी के टाइम पे H C G, H P L और रिलैक्सिन ही सिक्रीट होता है। हमारा जो प्लेसेंटा है ये एक, एक एंडोक्राइन टिश्यू की तरह काम करता है और वो ये तीनों हार्मोन प्रोड्यूस करता है। कौन कौन से? एच सी जी जिसको हम लोग ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन बोलते हैं, फिर एच पी एल को हम लोग ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन बोलते हैं, और फिर क्या सिक्रीट करता है ये एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन होता है। हमारी जो ओवरी होती है वो रिलैक्सिन हार्मोन सिक्रीट करती है। तो at the time of pregnancy ये तीनों ही सिक्रीट होते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? थर्ड हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि if the two genes are having percentage of recombinants less than 50% and the progeny of F2 generation will show. देखो 50% से कम है हमारा परसेंटेज रिकॉम्बिनेशन, इसका मतलब क्या है कि ये लिंक्ड जीन्स हैं। क्या है? लिंक्ड, लिंक्ड जीन्स हैं। तो क्या होगा इनमें कि high number of parental type types होगा, high number of parental type होगा। क्यों? क्योंकि लिंकेज का जो स्ट्रेंथ होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके बीच में, दो जीन्स के बीच में जो क्रोमोसोम पे अलाइंड होते हैं। तो ये क्या है? Linked genes, independent assortment show नहीं करेंगे। That's why क्या है कि इनमें हाई पेरेंटल ज़्यादा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, 8 number question, some time the change in allelic frequency is so different in the sample of the population that they become a different species. The original drifted population create a different population. This is called. ये हमारा एनसीईआरटी का क्वेश्चन, इसको हम क्या बोलेंगे, इसका आंसर क्या होगा? Founder effect. क्यों फाउंडर इफेक्ट बोलता है क्या यार कि कभी-कभी क्या होता है कि जेनेटिक ड्रिफ्ट इतना ज़्यादा प्रोमिनेंट होता है कि जो पॉपुलेशन हमारा नया वाला बनता है वो क्या है, बहुत डिफरेंट हो जाता है स्पीसीज के वजह से। तो उस केस में जो ओरिजिनल ड्रिफ्टेड पॉपुलेशन होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फाउंडर्स। और जो इफेक्ट होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फाउंडर इफेक्ट। हमारा जो बोटल नेक इफेक्ट है वो क्या है, एक नेचुरल कैलेमिटी के वजह से होता है, जैसे अर्थक्वेक हो गया, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, फाउंडर इफेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है कि select the incorrect statement from the following. पहला है through vaccines antigenic proteins of pathogen और डेड और weakened pathogens are introduced in the body, सही बात है। सेकेंड ऑप्शन है कि एंटीवेनोम प्रोड्यूसेस एक्टिव इम्यूनिटी, नहीं, क्योंकि एंटीवेनोम जो तो प्रिपेयर कर रहे हैं हम कैसे, डोमेस्टिक एनिमल्स में इंजेक्ट करके। जब हम इसको इंजेक्ट करते हैं, जब इस वेनोम को हम इंजेक्ट करते हैं तो हमारा एनिमल बॉडी क्या प्रोड्यूस करता है, एंटीवेनोम, किसके रिस्पॉन्स में, इस वेनोम के रिस्पॉन्स में, और फिर उसको हम लोग क्या है एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। तो ये हमारा एंटीवेनोम हमारे एक्टिव इम्यूनिटी नहीं बल्कि एक हमारा पैसिव इम्यूनिटी होगा, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी। और सी में क्या है, एंटी हिस्टामिन कंट्रोल एलर्जी, बहुत फेमस, हमें तो पता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि Monascus purpureus is a yeast used commercially in the production of blood cholesterol lowering statin. ये जो मोनस्कस परप्यूरियस है इसको हम लोग स्टेटिन बनाने में यूज करते हैं, और स्टेटिन किससे बनता है, किसके हेल्प से, ब्लड कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग स्टेटिन्स, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है कि which of these not the feature of cloning vector. पहला ऑप्शन है O R I supporting high copy number, नहीं। सिलेक्टेबल मार्कर, ये भी सही है। थर्ड दे रहा है क्या कि resistance to the action of restriction enzymes, ये आपका सही नहीं है, क्योंकि जो क्लोनिंग वेक्टर्स होते हैं ना वो मैनी रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स के रिकॉग्निशन साइट पे होते हैं, लेकिन कोई एक ही साइट उनका रेस्ट्रिक्शन एंजाइम साइट होता है। क्या बोला मैंने कि cloning vector should have many restriction enzyme recognition site but only one site for each restriction enzyme, ठीक है। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम आइडेंटिफाई करता है स्पेसिफिक साइट कहाँ पे डीएनए में और कट करता है एक पेलिंड्रोमिक सीक्वेंस में, ठीक है। तो इसलिए फॉरेन डीएनए सेगमेंट जो होता है वहां पे अटैच हो जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है कि the variant of cry genes used to control the corn borers is, NCERT का क्वेश्चन क्या होगा, क्राई वन ए बी, ठीक है। क्या, क्या होगा, क्राई वन ए बी। ये क्या करता है कि कॉटन बॉल वॉर्म्स को कंट्रोल करता है, ठीक। और cry one A B control क्या करता है, कॉर्न बोरर को करता है। ये जो आपका है क्राई टू ए बी, ये किसको कंट्रोल कर रहा है, आपके कॉटन बॉलवॉर्म्स को। लेकिन ये जो आपका cry one A one A B है, ये किसको कंट्रोल कर रहा है, कॉर्न बोरर को। इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, cry one A B. Next question आपका क्या है, twenty one, which organism does not produce oxygen during photosynthesis. जो एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस करता होगा वही, तो इसमें एक ही एग्जाम्पल आपका है, कौन सा, रोडोस्पिरिलम, जिसके पास क्या है, पी एच टू नहीं होता है, दैट्स वाई वो सिक्रीट क्या करता है आपका एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस शो करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्या बोल रहा है कि how many spermatheca are found in the male cockroach. तो पहला ऑप्शन है वन, दूसरा है वन पेयर, तीसरा है टू पेयर, इसमें से कोई भी नहीं होगा, नन ऑफ द अबव। क्यों? क्योंकि स्पर्मेथिका तो पाया जाता है किसके अंदर, फीमेल कॉकरोच के अंदर, लेकिन क्वेश्चन पूछ दिया है क्या आपसे मेल कॉकरोच के बारे में, इसलिए नन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the second largest phylum of invertebrate animal is mollusc हो जाएगा। फर्स्ट सबसे बड़ा कौन सा है, आर्थ्रोपोडा, तो इसका आंसर क्या हो गया आपका, मोलस्क हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि analyse the events occurring during every stage of the cell cycle, how the amount of DNA content per cell changes and select the correct option. पहला ऑप्शन है DNA content become double during S phase of cell cycle, बिल्कुल सही बात है, जब सी से क्या हो जाता है, टू सी हो जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन है DNA content is reduced to half during anaphase. हाँ, एनाफेज के टाइम पे सेंट्रोमियर का डिवीजन हो जाता है, उसके वजह से क्रोमेटिड क्या है, अपोजिट पोल्स पे मूव कर जाते हैं और इसलिए वो टू सी से सी हो जाता है। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, D, both A and B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि how many protons and electrons are required to fix di nitrogen. क्या हो सकता है आंसर इसका, एट होगा आंसर। आपने रिएक्शंस देखा होगा तो वो कैसे है एनसीईआरटी में कि N two plus eight electron plus eight H plus plus sixteen A T P gives दो मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया, एक हाइड्रोजन और sixteen A D P plus sixteen I P. तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, एट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि in the electron transport chain the correct sequence of electron acceptor is. Total चार कॉम्प्लेक्स होते हैं, तो इन चारों ऑप्शंस में से आपको सेलेक्ट करना है। तो इसमें बी, सी, ए और ए थ्री जो आपको ऑप्शन दिख रहा है वो एकदम सही फिट बैठ रहा है। कौन सा, सेकंड नंबर ऑप्शन आपका एकदम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है कि थाइमोसिन प्ले रोल इन, ये क्या है यार, थाइमोसिन हमारा थाइमस ग्लैंड से सिक्रीट होता है जो कि एक हमारा पेप्टाइड हार्मोन है। इसका फंक्शन क्या है कि डिफ्रेंसिएशन ऑफ टी लिम्फोसाइट में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और वो क्या प्रोवाइड करते हैं, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, और ये हार्मोनल इम्यूनिटी भी प्रोवाइड करते हैं by promoting the production of antibodies. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि the amount of urine released by the human in a day is, कितना यूरिन हम लोग रिलीज करते हैं यार, लगभग लगभग एक से एक पॉइंट पाँच लीटर, जिसका पीएच लगभग सिक्स होता है, इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, स्लाइटली एसिडिक। और उसमें यूरिन में कितना यूरिया होता है, पच्चीस से तीस ग्राम। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, बी हो जाएगा। ये सब कॉमन क्वेश्चन है, आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है कि respiratory quotient for tripalmitin is. हमारे ट्राईपाल्मिटीन एक क्या है, फैट है, और फैट के लिए रेस्पिरेटरी क्वोशेंट अबाउट 0.7 होता है। 1 किसके लिए होता है, कार्बोहाइड्रेट के लिए होता है। ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट के लिए भी के लिए क्या होता है, एक से ज़्यादा होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, 0.7। फिर क्वेश्चन आपका नेक्स्ट क्या बोल रहा है कि two features present in meiosis but absent in mitosis are. Meiosis में क्या होता है यार, पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम होता है और उनके बीच में रिकॉम्बिनेशंस होता है, लेकिन हमारे माइटोसिस में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट्स विथ, कहाँ से स्टार्ट होता है यार, सब माइक्रोस्कोपिक लेवल से वो स्टार्ट होता है, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, ये क्वेश्चन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि the cellulosic wall is observed in the members of, कहाँ पे, प्रोटिस्टा और प्लांटी दोनों में। क्योंकि ये जो प्लांट है हमारे, इनका जो तीन लेयर से ऑर्गेनाइजेशन होता है, primary cell wall, middle layer और सेकेंडरी सेल वॉल। और जो हायर प्लांट्स और सम प्रोटिस्ट होते हैं उनमें सेलुलोजिक वॉल हमारा अवेलेबल होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 58 क्या बोल रहा है, which of the following statement is incorrect about phylum Hemichordata. Hemichordata के बारे में क्या गलत है? हमारा हेमिकॉर्डेटा क्या है, उसमें ट्रू नोटोकॉर्ड प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन क्या है कि एक्सक्रीशन बाय प्रोबोसिस ग्लैंड, सही बात है। Second option respiration by gills, बिल्कुल सही बात है। थर्ड ऑप्शन बोल रहा है कि ये मोनोसियस है, तो बिल्कुल भी नहीं, ये हमारा क्या है, मोनोसियस नहीं है, ठीक है। तो आपका गलत इसके लिए कौन सा हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। आपके एग्जाम्पल कौन कौन से याद रख सकते हो यार इसके लिए, बेलेनोग्लोसस और सैकोग्लोसस याद रख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि which of the following is correct with respect to biofortified food. तो इसका आंसर हो जाएगा आपका C, vitamin C enriched crop are bitter gourd, bathua, mustard and tomato, ठीक है। ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है कि the process of conversion of organic nitrogen from dead material to ammonia is known as, वो प्रोसेस जिससे क्या है कि डेड मैट ऑर्गेनिक मैटर से अमोनिया बन जाए उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अमोनिफिकेशन बोलते हैं। और ये बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है, dense connective tissue can be observed at all of the following location except. Dense connective tissue हर जगह होता है लेकिन वो स्किन के नीचे हमारा नहीं होता है, स्किन के नीचे हमारे नहीं होता। देखो ये डेंस कनेक्टिव टिश्यू एक तरह के फाइब्रोब्लास्ट सेल्स है जो कि रेगुलर और इरेगुलर दोनों तरह के होते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, बीनीथ द स्किन ये नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि which of the following is incorrectly matched. पहला है ABO blood group in humans. ABO किसका एग्जाम्पल है यार? मल्टीपल अलील का एग्जाम्पल है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्किन कलर इन ह्यूमन, फिर उसको बोल रहा है मल्टीपल एलिज्म। नहीं, ये मल्टीपल अलीलिज्म नहीं बल्कि ये पोलीजेनिक इनहेरिटेंस है। क्या है ये? पोलीजेनिक इनहेरिटेंस है, इसलिए आपका बी ऑप्शन गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि rubisco enzyme can act both as carboxylase and as oxygenase in C four cycle it function as. C four cycle में ये मेनली कार्बोक्सिलेज एक्टिविटी शो करता है। क्यों? ऑक्सीजनेज एक्टिविटी को कम करने के लिए, क्योंकि ऑक्सीजन ऑक्सीजनेज एक्टिविटी शो करेगा तो हो जाएगा एंजाइम्स का क्या? फोटो ऑक्सीडेशन, इसलिए आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि the longest part of fallopian tube is called. देखो फेलोपियन ट्यूब में इन्फ्यूड, इन्फ्यूड, इन्फंडिबुलम भी होता है, एम्प्यूला भी होता है और इस्थमस भी होता है, ठीक। लेकिन इनमें से सबसे जो लॉन्गेस्ट पार्ट होता है ना वो हमारा क्या होता है? एम्प्यूला होता है, और ये वाइडर भी होता है। वाइडर के साथ साथ ये लॉन्गेस्ट पार्ट भी है और ये कॉमन साइट है किसके लिए? फर्टिलाइजेशन के लिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपका कि how many of the given statement are correct. पहला ऑप्शन क्या है? Hypothalamus is the centre for eating and drinking, सही है। सेकेंड ऑप्शन क्या है कि corpus callosum is made up of nerve fibres, बिल्कुल सही बात है। थर्ड है कि ADH is secreted by the posterior pituitary, नहीं, एडीएच कौन सिक्रीट करता है हमारा? न्यूरोहाइपोफाइसिस। एंटीरियर और पोस्टीरियर किसके पार्ट है यार? वो तो एडिनोहाइपोफाइसिस के पार्ट है, लेकिन हमारा न्यूरोहाइपोफाइसिस क्या सिक्रीट करता है? ऑक्सीटोसिन और वेसोप्रेसिन। तो थर्ड ऑप्शन आपका क्या हो गया? गलत हो गया। फोर्थ ऑप्शन क्या है कि balancing by semi circular canal is done by the macula. Macula से नहीं, balancing of semi semi circular canal done होता है किससे? क्रिस्टा एम्पुलरिस से। किससे? क्रिस्टा एम्पुलरिस से। इसलिए आपका कितना ऑप्शन गलत है? दो ऑप्शन गलत है। कौन कौन सा? सी और कौन कौन सा? डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपका कि which of the statement is not applicable to mutation. देखो म्यूटेशन क्या एक सडन चेंज होता है, सडन चेंज होता है, उसको आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हो। तो फोर्थ ऑप्शन क्या दे रहा है आपका कि प्रिडिक्टेबल है? नहीं नहीं, प्रिडिक्टेबल तो बिल्कुल भी नहीं है। क्यों? क्योंकि ये रैंडम चेंज है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि in eukaryotic transcription heteronuclear RNA is transcribed by. H N R N A transcribed होता है किससे? आरएनए पॉलीमरेज टू से। ये एक मल्टी प्रोटीन कॉम्प्लेक्स है जो कि आरएनए को ट्रांसक्राइब करता है। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि when both allele of a pair are fully expressed in heterozygote they are called. जब दोनों एक साथ अपने अपना फिनोटिपिक कैरेक्टर शो करते हैं, अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं यार? को डोमिनेंस बोलते हैं। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? बी हो जाएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है कि which layer of uterus exhibits strong contraction during parturition. तो जो हमारा मायोमेट्रियम लेयर होता है ना, वो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रेक्शन शो करता है, क्योंकि ये देखो मिडिल लेयर होता है और स्मूथ मसल से बना होता है, जो कि पार्चुरेशन के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा कॉन्ट्रेक्शन शो करता है। तो क्या हो जाएगा आंसर आपका? ये, अ, मायोमेट्रियम हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि blood and bone marrow test are mainly done for analysis of, किसके लिए एनालिसिस करते हैं? ल्यूकेमिया के लिए। किसके लिए? ल्यूकेमिया के लिए हम लोग ये काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि the method of breeding in which superior males of one breed are mated with the superior female of other breed is called. देखो पहला ऑप्शन दिया है आपको इन ब्रीडिंग, जो कि नहीं हो सकता। दूसरा है इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन, इसमें क्या होता है कि डिफरेंट स्पीसीज को मेट करते हैं, तो ये भी नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन क्या है आपका? आउट क्रॉसिंग। आउट क्रॉसिंग में क्या होता है कि अनरिलेटेड एनिमल्स को हम लोग ब्रीड करते हैं। और फोर्थ ऑप्शन क्या दिया है? क्रॉस ब्रीडिंग, जिसमें क्या होता है कि different breed of same species को मेट करते हैं, इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा? क्रॉस ब्रीडिंग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि select the set of opioids, morphine और हीरोइन, ये आपके ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज का है। मॉर्फिन एंड ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम और गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट पे अपना इफेक्ट दिखाते हैं। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? मॉर्फिन एंड हीरोइन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि crossing over occurs between, crossing over किसके बीच में होता है? होमोलोगस क्रोमोसोम्स के बीच में होता है। किसके बीच में? होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में। और अगर आप सेल डिवीजन की बात करें तो ये प्रोफेज वन में होता है, जिस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? सिनेप्सिस बोलते हैं। तो क्या बोलेंगे हम? होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Where vertical distribution of different species occupying different levels is called stratification. क्या बोलते हैं इसको? स्ट्रेटिफिकेशन बोलते हैं। ये भी एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बोल रहा है which of the following set shows convergent evolution. देखो जो हम लोग प्लेसेंटल मैमल्स के बारे में पढ़ते हैं या फिर ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स के बारे में पढ़ते हैं, वो सब सारे क्या शो करते हैं? आपके कन्वर्जेंट इवोल्यूशन शो करते हैं। तो इसमें एग्जाम्पल देखें आप तो पहला ऑप्शन एंटीएटर एंड नम्बेट, ये क्या शो करते हैं? आपके कन्वर्जेंट इवोल्यूशन शो करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि in a complete study of grassland ecosystem and pond ecosystem it may be observed that.
Biotic and abiotic component are different. कैसे? एबायोटिक फैक्टर में कौन कौन से आ जाएंगे? नॉन लिविंग थिंग्स, और बायोटिक फैक्टर्स में लिविंग थिंग्स। तो दोनों के दोनों क्या होंगे? डिफरेंट ही होंगे, जैसे कि wind, sunlight, soil temperature, climate and water. तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि the mRNA consisting of 282 nucleotides can produce a polypeptide chain of, answer क्या हो जाएगा? देखो ईच कोडोन कितने का होता है? ट्रिपलेट होता है। तो ईच कोडोन ट्रिपलेट है, इसका मतलब क्या है कि अगर 282 न्यूक्लियोटाइड है तो उसको 3 से डिवाइड करेंगे तो टोटल कोडोन कितना आएगा? 94 कोडोन आएगा। लेकिन हमने क्या बोला है कि एक स्टॉप कोडोन भी तो होता है जो लास्ट कोडोन होता है, तो उसमें से एक को हम माइनस कर देंगे तो हमारे लिए कितना सिंथेसाइज होगा यार? 93 अमाइनो एसिड सिंथेसाइज होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपका कि every species has a right to live, what kind of value implies the conservation of biodiversity. देखो ये इथिकल वैल्यू होगा, कौन सा होगा हमारे लिए इथिकल वैल्यू, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि the lining of each seminiferous tubule is made up of two type of cells, A and B. A, A के बारे में क्या बोल रहा है कि cell undergoes meiosis and result in sperm formation, B cell secrete. None of these हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सर्टेली सेल्स प्रोवाइड करता है नॉरिशमेंट किसको? जर्म सेल्स को और डेवलपिंग स्पर्म्स को, और वो सेल सिक्रीट क्या करते हैं? इनहिबिन और एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन और मुलेरियन रिग्रेशन फैक्टर सिक्रीट करता है, इसलिए इसमें कोई ऑप्शन नहीं है वैसा वाला, तो नन ऑफ द एबव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि dikaryon formation is a characteristics of fungus के बारे में बात कर रहा है, तो हमारा कौन कौन ये शो करता है? Ascomycetes and basidiomycetes. Next question की तरफ बढ़ते हैं। बोल रहा है कि which of the following is not example of synovial joint. पहला ऑप्शन दे रहा है क्या कि ह्यूमरस एंड पेक्टोरल ग्रिडल, तो ये साइनोवियल जॉइंट का आपका एग्जाम्पल नहीं है। नेक्स्ट एग्जाम्पल दे रहा है बिटवीन एटलस एंड एक्सिस, ये भी नहीं होगा क्योंकि ह्यूमरस, देखो पहला ऑप्शन ह्यूमरस और पेक्टोरल ग्रिडल क्यों नहीं होगा, क्योंकि पहला ऑप्शन में हो जाएगा आपका क्या, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट होता है उसमें, ठीक। एटलस और एक्सिस के बीच में क्या होता है, पाइवोट जॉइंट होता है। थर्ड ऑप्शन क्या है कि between carpal and metacarpal of thumb, carpal और मेटाकार्पल के बीच में क्या होता है, ग्लाइडिंग जॉइंट होता है। फोर्थ ऑप्शन क्या है कि between the adjacent vertebra, adjacent vertebra के बीच में कार्टिलेजिनियस कार्टिलेजिनियस जॉइंट होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपका 70 नंबर कि which of the following is not a post pollination development. पहला ऑप्शन है formation of callose plugs in pollen tube, ये सही है, पोस्ट डेवलपमेंट है। सेकेंड है division of pollen cell in tube cell and generative cell, नहीं नहीं, जब पोलन अभी डिजनरेट नहीं हुआ होता है उसके पहले ही ये डिवीजन हो जाते हैं, इसलिए ये प्री डेवलपमेंट है ना कि पोस्ट डेवलपमेंट है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपका कि वासा रेक्टा इज एसोसिएटेड विथ, किसके साथ एसोसिएटेड होता है ये? जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स के साथ में होता है। वासा रेक्टा देखो एब्सेंट होता है किसमें? कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स में, या तो एब्सेंट होता है या फिर हाईली रेड्यूस्ड हो, रिड्यूस्ड होता है, लेकिन जो हमारा जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स है उसमें वासा रेक्टा वेल डेवलप्ड होता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? Juxta medullary hormones. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? सेलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट. पहला है algin is obtained from algae, सही है। Cyanobacteria form mycorrhiza which help in absorption of phosphate, नहीं, देखो माइको का मतलब ही क्या है? फंगस है, तो वो तो फंगस होगा, कोई तो साइनोबैक्टीरिया तो नहीं हो सकता है, तो इसलिए आंसर आपका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि conducting part of the tertiary bronchi and bronchiole ends up in, कहाँ पे? टर्मिनल ब्रोंकियोल पे, और फिर उसके आगे कहाँ चला जाता है वो? एल्वियोली में। तो आंसर क्या हो जाएगा? टर्मिनल ब्रोंकियोल, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि callus can form plantlets by altering the concentration of, देखो प्लांट्स में हर एक खेला किस कौन खेल रहा होता है? प्लांट हमारे हार्मोन्स खेल रहे होते हैं, जिनके लिए हम एक और वर्ड यूज करते हैं क्या? फाइटो हार्मोन्स, और वही हमारा हेल्प करता है। जैसे हमारा ऑक्सिन और साइटोकाइनिन और जिब्रेलिन है ना, ये कैलस फॉर्मेशन इनिशिएट करते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? फाइटो हार्मोन्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 62 क्या है? How many of the following structure और organs belong to the male reproductive system of cockroach. इसमें से कौन कौन से मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से बिलोंग करते हैं? तो कौन कौन से? यूट्रिकुलर ग्लैंड, फेलिक ग्लैंड और सेमाइनल वेसाइकल, ये तीनों क्या है बिलोंग करेंगे किससे? हमारे मेल रिप्रोडक्टिव से। कौन कौन से? हमारा कहाँ गया ये फेलिक हो गया, और कौन सा यूट्रिकुलर ग्लैंड हो गया, और कौन सा हमारा ये सेमाइनल वेसाइकल हो गया, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Cytoskeleton is made up of, cytoskeleton किससे बना है यार? प्रोटीनेसियस फिलामेंट से हमारा साइटोस्केलेटन बना हुआ है। किससे? प्रोटीनेसियस फिलामेंट से बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि sea fur belongs to phylum A, members of such phylum are blind sac body. ये कौन सा फाइलम का है? सीले क्या बोलते हैं उसको, निडेरिया फैमिली या फिर सिलेंट्रेटा फैमिली। इसमें रेडियल सिमेट्री होता है और बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है, डिप्लोब्लास्टिक, और इनमें कोई मेटामेरिज्म भी नहीं होता है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि a man of blood group A marries a woman of blood group A B, which type of progeny indicate the man is heterozygous. देखो जब मैन होमोजाइगस होगा ए ब्लड ग्रुप के लिए तो वो ऑफर करेगा क्या कि उसका जो ऑफस्प्रिंग होगा उसमें कभी भी बी ब्लड ग्रुप नहीं हो सकता है। ठीक है, तो अगर आप क्रॉस करके देखोगे तो इसका आंसर क्या आएगा, सी आएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि the essential chemical component of many coenzymes are, क्या हो जाएगा इसका आंसर, विटामिन्स हो जाएगा। क्या होगा, विटामिन्स होगा। देखो बहुत को फैक्टर से बहुत सारे कोएंजाइम्स जो कि स्मॉल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स से बने होते हैं, जो किसके डेरिवेटिव्स होते हैं, हमारे विटामिन्स के डेरिवेटिव्स होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपका कि stomata are not found in algae. Stomata किसमें नहीं होते हैं, अलगी में नहीं होते हैं। वो हाइड्रोफाइट जो कि फुली सबमर्ज्ड होते हैं वाटर में, उनमें कोई भी स्टोमेटा या फिर कोई भी वैक्सी क्यूटिकल प्रेजेंट नहीं होता, इसलिए स्टोमेटा हमारे अलगे में प्रेजेंट नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 क्या बोल रहा है कि which of the following animal have different symmetry in comparison to other three. जो हमारा पाइला है इसमें क्या होता है, पाइला में प्लूरोब्रेकिया, साइकोन और एस्टेरस। इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि ये किस किस फाइलम से बिलोंग करते हैं। ठीक है, तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, हमारा पाइला हो जाएगा। पाइला आंसर क्यों होगा, क्योंकि ये जो रेडियल सिमेट्री है वो किसमें किसमें पाया जाता है, स्पॉन्ज में, सिलेंट्रेट में, टीनोफोर में और एडल्ट इकाइनोडर्मेट्स में। ठीक है, बायलेटरल सिमेट्री किसमें पाया जाता है, मोलस्क में, आर्थ्रोपोड में, लार्वा ऑफ इकाइनोडर्मेटा में और कॉर्डेट्स में। लेकिन ये जो आपका पाइला है ये किससे बिलोंग करता है, मोलस्क से बिलोंग करता है, तो इसमें डिफरेंट तरह का पाया जाएगा। पाइला के लिए एक और वर्ड यूज करते हैं हम क्या, कि पाइला के लिए स्नेल यूज वर्ड करते हैं हम। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, पाइला हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है कि which of the following is correct about phenylketonuria, it is example of pleiotropy. बिल्कुल सही बात है।
ये किसका एग्जाम्पल है? प्लियोट्रॉपिक जीन किसको बोलते हैं यार? एक single gene multiple phenotypic expression को शो करे ना, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? प्लियोट्रॉपिक बोलते हैं। सेकेंड ऑप्शन है कि it is an autosomal dominant disease. ये एक हमारा ऑटोजोमल डोमिनेंट डिजीज नहीं है, ठीक है, बल्कि ये एक हमारा ऑटोजोमल रेसेसिव डिसऑर्डर है। थर्ड ऑप्शन है क्या कि it is cause due to a single gene mutation. बिल्कुल सही बात है, हमने तो उसी को तो बोला प्लियोट्रॉपिक। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? बोथ ए एंड सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा? 45। क्या बोल रहा है कि पेरिडर्म इंक्लूड्स, पेरिडर्म में कौन कौन से होते हैं? कॉर्क, कॉर्क कैम्बियम और सेकेंडरी कॉर्टेक्स। यस, तीनों के तीनों आ जाएंगे आपके पेरिडर्म में। कॉर्क और कॉर्क को और हम क्या बोलते हैं? फेलेम बोलते हैं। कॉर्क कैम्बियम को क्या बोलते हैं? फेलोजेन बोलते हैं। और सेकेंडरी कॉर्टेक्स को क्या बोलते हैं हम लोग? फेलोडर्म बोलते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ दी एबव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि which set of animals does not belong to the same phylum? Round worm, hook worm और फिलेरियल वॉर्म किससे बिलोंग करते हैं? प्लेटी हेलमेंथीस से, ठीक है, तो ये सही है। सेकेंड है अर्थवॉर्म, लीच और नेरिस, ये किससे बिलोंग करते हैं? एनेलिडा से, सही है। थर्ड ऑप्शन क्या है कि सी फेन, सी पेन और ब्रेन कोरल किससे बिलोंग करते हैं? ये निडेरिया से। लेकिन ये जो हमारा डेविल फिश है और ऑक्टोपस है और काइटोन है, ये किसका है? मोलस्क का है। लेकिन किंग क्रैब किसका है हमारा? आर्थ्रोपोडा का, इसलिए आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 39 क्या बोल रहा है आपका कि ECG is a graphical representation of the electrical activity of the heart during a cardiac cycle, identify the incorrect interpretation. देखो हर एक टेस्ट पेपर में ईसीजी से क्वेश्चन पूछ रहा है तो एग्जाम में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आ सकता है। फर्स्ट है कि पी वेव शो करता है डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया, सही है। सेकंड है कि क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स शो करता है वेंट्रिकुलर सिस्टोल, नहीं ये तो डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल को शो करता है, तो ये वेंट्रिकल सिस्टोल को शो नहीं करता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? Q R S complex. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपका कि mid brain is located between, mid brain कहाँ पे होता है यार? मिड ब्रेन होता है आपके हाइपोथैलेमस ऑफ फोर ब्रेन और पोन्स वेरोली के बीच में होता है। कहाँ पे? हाइपोथैलेमस और पोन्स वेरोली के बीच में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि most cuticle, moist cuticle is the respiratory organ in किसमें? इंसेक्ट में नहीं, क्योंकि इंसेक्ट्स में तो नेटवर्क ऑफ ट्रेकिया होता है, ट्यूब्स होता है, उसको हम लोग ट्रेकियल बोलते हैं। सेकेंड ऑप्शन है अर्थवर्म, हाँ अर्थ में, अर्थवर्म में मोइस्ट क्यूटिकल हमारा होता है, ठीक। एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स एंड मोलस्क में क्या होता है, वहाँ पे तो गिल्स होते हैं और फिर स्पेशल वस्कुलराइज्ड स्ट्रक्चर्स भी होते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? अर्थवर्म हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन किसको नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि PEM protein energy malnutrition that affects the infants result in, पहला ऑप्शन होगा क्या, मरास्मस। ये किसमें होता है, एक साल तक के जो बच्चे होते हैं उनमें होता है। और ये क्यों होता है, ये डिहाइड्रेशन और वेट लॉस हो जाता है इसमें। इसके सिम्टम्स क्या हैं, weight loss, dehydration, chronic diarrhoea हो जाता है, ठीक। और ये एक सीवियर फॉर्म है किसका, प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन का, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि ethylene is highly effective in fruit ripening, it enhances the respiration rate during ripening of fruits. This rise in rate of respiration is called respiratory climatic. क्या बोलते हैं इसको, रेस्पिरेटरी क्लाइमेटिक बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि statement one, competitive inhibitor is also called as substrate analogue, बिल्कुल सही है। सेकेंड बोल रहा है कि it resemble the enzyme in structure, ये रिजेंबल नहीं करते हैं, क्यों? क्योंकि ये देखो दोनों एक साथ ना बाइंड नहीं कर सकते, अगर रिजेंबल करते स्ट्रक्चर में तो दोनों एक साथ बाइंड कर जाते। तो आंसर क्या हो जाएगा कि पहला तो सही है पर दूसरा गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है कि ATP and NADPH plus H positive both are required during the conversion dash in C three cycle. किस कब काम आता है ये, पीजीए को पीजीएल में कन्वर्ट करने के टाइम पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि the axoneme is found in cilia और फ्लेजेला दोनों में ये पाया जाता है। कहाँ कहाँ, सीलिया और फ्लेजेला दोनों में। स्ट्रक्चर देखना आप एनसीईआरटी में जाके देख सकते हैं। इसमें नाइन प्लस टू का क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन होता है माइक्रो ट्यूब्यूल्स का, जो कि सेंट्रली लोकेटेड होते हैं। कौन, माइक्रो ट्यूब्यूल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Annual rings are formed by the activity of, किसके एक्टिविटी की वजह से होता है? ड्यूरिंग द सेकेंडरी ग्रोथ क्या होता है, वास्कुलर कैम्बियम डिवाइड कर जाता है, क्या क्या बनाने के लिए, सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम बनाने के लिए। उसी टाइम क्या है, रिंग डेवलप होता है, और किसके वजह से, कैम्बियम के वजह से, ठीक। और क्वेश्चन देखते हैं। How many of the following shows zygomorphic flowers with valvate imbricate aestivation? Zygomorphic flower और वॉल्वेट इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन शो कौन करता है? फेबिएसी फैमिली। तो आपको इसमें से ढूंढना है कि फेबिएसी फैमिली के कौन कौन से हैं। तो कौन कौन सा है भाई, पल्सेज हैं, और कौन से हैं पल्सेज में ग्राम हो गया, अरहर, सेम, मूंग, सोयाबीन, ग्राउंड नट, इंडिगोफेरा, सन हेम्प, सेसबेनिया। तो इसमें से मुझे तो चार ही दिख रहे हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The smallest among the following is, सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा होता है हमारा, बैक्टीरियोफेज, जिसमें कि कोई बैक्टीरियल क्या करता है, ये बैक्टीरियल सेल्स को अटैक करता है, और ये स्मॉलर होता है किससे, T M V tobacco mosaic virus से भी ये छोटा होता है। कौन, हमारा बैक्टीरियोफेज। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम।
All of the following contributed to Mendel success except कौन, working on small sample size at a time. वो स्मॉल सैंपल साइज पे कभी वर्क नहीं किए, बहुत ज़्यादा सैंपल साइज लेके वर्क कर रहे थे। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि primers used in PCR must be a third and specific. देखो रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए किधर से किधर होता है, फाइव टू थर्ड डायरेक्शन में होता है। तो जो प्राइमर यूज्ड होगा वो क्या होगा, कॉम्प्लीमेंट्री होगा किससे, third end of template DNA से। इसलिए जो प्राइमर यूज होता है वो क्या होता है, थर्ड एंड स्पेसिफिक होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, थर्ड एंड। देखो फाइव से थर्ड डायरेक्शन में ऑलवेज क्या होता है, डीएनए का रेप्लिकेशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 18, which of the following location act as the reservoir for nitrogen cycle. कौन सा हमारा ये एटमॉस्फेयर, ठीक है, कौन सा एटमॉस्फेयर मेन स्टोर हाउस है किसका, हमारे नाइट्रोजन साइकिल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 क्या बोल रहा है, if the protoplast of tomato is fused with potato protoplast and grown as a new plant it will be known as, इसको बोलते हैं हम लोग सोमेटिक हाइब्रिड। मतलब क्या बोलते हैं उसको, सोमेटिक हाइब्रिड, या फिर इसको बोलते हैं सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन। इसमें दो सोमेटिक सेल्स को फ्यूज्ड करके एक हाइब्रिड सेल बनाया जाता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, सोमेटिक हाइब्रिड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, how many of the following disease are transmitted by contaminated food and water. तो कॉन्टेमिनेटेड फूड ऑफ वाटर से क्या क्या होता है यार, हमें टाइफाइड और अमीबियासिस होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। कौन कौन सा, एक हो जाएगा एमीबियासिस और एक हो जाएगा हमारा ये टाइफाइड, ठीक। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में टेस्ट नंबर 16 के साथ। तब तक के लिए कोई डाउट हो कमेंट सेक्शन में जाएं, हैशटैग आस्क biome पे डाउट पूछे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay home, all the best.
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.